नमस्कार दोस्तों आज की वीडियो में आप देखेंगे LG की CRT TV है जो की 13 इंच की है और सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आता है जिसे हमारा की CRT TV तो इसमें अगर कोई 46 या हमारा टीबी किट खराब है या उसके पार्ट्स अप्लेबल नहीं है या किसी वाजा से वाटर डेमेज है तो आपको वहाँ पर जो है एक TV किट जो है मार्केट से लेकर इस्टाल करना पड़ता है तो इसके बारे में बताएं कि मार्केट में यहां आप सब जानते होंगे और एक है और लग-अलग टियबी किट के हिसाफ से डिजाइन किया ला मारकेट में जो भी किट है फिलिप चे नाम से या या ये लिकर या और इॡॵक। hit और कि यह जो है आप वो अल्टर्स नम में भी स्टाल कर सकते हैं क्योंकि सेम यही किट मों भी लग जाएगा तो आज ची लिए Вас देखते हैं सब्सक्राइब पहले इसके हम यहां पर निकाल लेंगे और निकालने के बाद इसमें आप देखिए कैसे कैसे क्या करना है और उसके हिसाब से आप जो है किसी भी 30 इंची टीवी या अल्टा स्लीब में आप यूज कर सकते हैं तो यहां देख लिजिए यह हुआ इसका कीबोर्ड और यह है एस्टी अब हम सबसे पहले यहां से स्टार्ट करते हैं यह है स्यार्टी वेस तो स्यार्टी वेस को हम यहां पर पिक्चर ट्यूब के इस नेक पर इसे फिट कर देंगे और और कैसे फिट करना है यहां पर देख लिजिए एक गैफ है जिसे फोकस पिन काते हैं उसको सेंटर में करके और हम अंदर की तरफ इसे पुस्ट करेंगे तो देखिए यहां पर कैसे लगाया जाएगा जो जानते हैं उनके लिए कोई बात नहीं और जो इस फिल्ड में नहीं है तो वह वहाँ पे अगर कोई स्टाल करते हैं तो उसे थोड़ा इस तरीके से आप इसे लगाएं इसे इस तरीके से एक साइड में पूस्ट करके और इसे फिड कर देना है और यहां पे अब दो काम हो गए अब इसके बाद बचा यूग कोईл का वाइर अब योग कोईल का वाइर जो है आपको देखना है कि उसमें होरिजंटल और वैर्डिकल दोनौं होते हैं तो यह है यो कोयल का वायर अब इसे हम इसी एस्ट के बगल में जो पिन है यहाँ पर यहाँ पर दिखाईए आज अंदर की तरफ ऐसे यहाँ फिट कर्देंगे क्योंकि ऍस साकेट को आप उल्टा बैठाएंगे तो नहीं बैठेगा अब इसके बगल में एक horizontal का एक वार जो single लगेगा एक pin बचा हुआ है उस socket पे इसे यहाँ पे यहाँ पे इसके बगल में यहाँ पे लगाना है जो कि single है वो red color का वार होगा यह इसे जो है इस जगह पे ऐसे लगा देना है इसके बाद यह हमारे 4 वायर होगे यानि 4 वायर निकले जिसमें से blue और red यह horizontal का होगा क्योंकि यहाँ पे आपको भी से सौधानी रखने होगी क्योंकि अक्सर देखे हैं कि थोड़ा सा mistake के वर्टिकल को horizontal में horizontal को वर्टिकल में जोड़ने के वज़ा से वहाँ vertical IC blast होती है तब उसके बाद connection सही होता है तो उसको हम सबसे पहले बता दे रहें और यह उन लोगों के लिए वीडियो है जो कि इस लाइन में भी नए नए है तो सबसे पहले यहां पर एक एलर्ट होके काम करें जो यह कोयल का वायर है वहां पर जो लगाना है वायर उसे वर्टिकल और होरिजेंटल दोनों देख के लगाएं यह हमारा जो है यहां से इस वायर को पकड़ कर आप जाएंगे अंदर की त होरिजेंटल है यह दोनों यह आगे की तरफ यानि यह और यह होरिजेंटल है और इसके यहां अंदर की तरफ देखेंगे ब्राउन करर का यह जो वायर है यह एक सिकंड दिखाते हैं आपको ऐसे देखिए यहां पर क्योंकि यहां पर कई पिन है न तो यहां पर देखेंगे यह जो है यह और यह वर्टिकल हो गया और यहां पर यह और यह होरिजेंटल हो गया अब यह हमारा क्लियर हो गया अब यहां पर बिल्यू और रेड होरिजेंटल होगा और यह यह वर्टिक होगा इतना ध्यान में रखे आगे की तरफ हमारा horizontal और horizontal के पीछे की साइड में यह हमारा vertical रहेगा जहां पे यह दोनों बार जुड़ेंगे और यह देखे हैं यहां यह दोनों के बीच में गैफ होगा यह horizontal होगा तो यह होगा इसका connection और connection को सबसे पहले यहां ground करना बहुत जरूरी है जो कि CRT के जो उपर side shield जोड़े होते हैं तो वो क्या होता है कि पूरा ground होता है और इस ground को अगर आप यहां पर नहीं जोड़ेंगे तो जब टीवी को आन करेंगे तो बहुत तेज स्पार्क होगा इसलिए यह जो है ground यहां पर जोड़ना बहुत जरूरी है सबसे पहले यह जो है एक important है क्योंकि जैसे भी आप होता है वहाँ पर और यह देखिए दूसरा जो option है दूर रखेंगे तो ज्यादा क्लियर पिक्चर की जो sparking होती कभी-कभी वह आपको नहीं देखने को मिलेगा तो इसलिए यह कोईल के वायर को हल्का सा दूर रखें और यहां यह हो गया keyboard और sensor का वायर इसी तरीके से आपको इसके वायरिंग करना है और यहां पर आप देखेंगे तो इसके main wire यहां जो confusion नहों तो इसके लिए आपको इस line पर देखेंगे तो main wire यहां पर लगेगा क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि main wire को हम जो नहीं जानते हैं वो यहां पर degraging coil जहां लगता है उस socket पर बन के तुरंत बंद हो जाएगी और फिर जब लगाएंगे तो फिर आन होके फिर बंद हो जाएगी तो यह प्राब्लम हो जाता वहां पर ध्यान नहीं दे पाते कि यह supply कहां लगनी चाहिए तो इसे भी बहुत बिसेश ध्यान देके लगाना चाहिए जो जानते हैं उनके के लिए कोई बात नहीं और जो नहीं जानते हैं उनके लिए प्राब्लम है इसलिए हमने इस वीडियो को बनाया है और यहां पर देखें कुछ सेटिंग है जो कि आपको सिर्फ रिमोट से करना होगा यानि वर्टिकल या होरिजेंटल में जब प्राब्लम होगी उससे घटाना बढ़ाना पड़ सकता है उससे आगे हम बताते हैं आपको सबसे पहले यहां देख लें यह जो ट्राइश्टल लगा हुआ है यह आउटपुट यह देखें यह जो आपका 29 इंच में यह इसका रिस्पॉंस बहुत ही अच्छा है इसमें प्राब्लम आ रही है और यह प्राब्लम आती ही है क्योंकि इसके जो हिट्सिंग है वह बहुत तेजी से हीट भी होते हैं लेकिन अब भी उसका भी आप से नुम बताते हैं कि उसके लिए क्या करना है यहां पे इसकी जो सप्लाई है एस्टी आर सप्लाई है और यह नार्मल टीबी किट यानि जो उनियर्सल किट है से अर्टी की उससे थोड़ा बड़ा हुआ है क्योंकि इसके एंपियर अधिक होते हैं जो सिलिम टीबी या 29 इंच में लगते हैं थोड़ा सा उससे डिफरेंस होता है और इसमें देखिए यह जो डिफरेंस है यहां पर दिखा दें आपको नार्मल टीबी से और इस टीबी में देखिए जो आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा जो कि इसकी में पहचान है यहां पर और इसमें जो डिजाइन किया गया है यहां से यानि जो इसकी बेट्ट होती है यानि होरिजेंटल की वह यहां से उसके कम ज्यादा करने का जो आपसन हम रिमोट से करते हैं उसका इफेक्ट इस ट्राइश्टर पर बढ़ता है और यह एक PNP ट्राइश्टर है तो यहां पर आपको दिखा दें यह जो IC 883 या और भी जो कोडिंग है यह नार्मल सभी में लग जाते हैं लेकिन कुछ के फीचर अलग-अलग है जैसे किसी किसी में आउटपुट यानि यह भी इन्पूट आउटपुट दोनों होते तो इसमें आपको सब कुछ दिया गया है यानि सब फीचर है जो होने चाहिए इस किट में तो आपको दिखा दें अब हम लगाने के बाद जो है इसे आन करते हैं और सामने आप देखें इसका डिस्प्ले जो है स्क्रीन पर आ गया है यह लिए लिखके आ रहा है लेकिन यह उल्टा है अब यहां पर हम यह कोयल के वर्टिकल वायर को आपस में चेंज कर देंगे यानि यह यलो और ग्रीन को यह लो को ग्रीन के जगे पर ग्रीन हमारी सीधी हो जाएगी और यह है इसका इन्पूट वायर और यहां पर जो हम आ डिट लगायांगे तो यहां से देखे इसमे है stereo दिया हुआ है यानि IDEO का दो wire है और एक video का तो video का अलग हो गया अब इसके बाद बचा हमारा दो wire जो कि left और right यानि IDEO के लिए है आवाज के लिए तो उसे हम जो है अलग अलग जोड़ेंगे और आप यहां अगर shield wire यूज करते हैं तो पिक्चर में इस पार्क Agr मिलने का कम चांस रहता है क्योंकि नाव प्रक कोकी बगल से बाएगा यहां पर बाल देखने को मिलते हैं तो यहां पर सिषीर्ड वायर अगर इस्त्वाल करते हैं तो आपको कोई इस पार्कCl year कीं दिखें अब इसे यहां पे हम शोल्ड कर देंगे और इसके बाद देखिए इस समय जो है यह पिक्चर उल्टा दिख रहा अब इसे जो है हम सीधा करते हैं कि यानि कैसे सीधा किया जाएगा यानि वर्टिकल वायर को आपस में उलट दिया जाएगा इससे पिक्चर हमारी सही हो जाएगी और यह है इसका स्पीकर वायर स्पीकर के लिए यानि डबल स्पीकर हमारे स्टीरियो है तो अलग अलग लेफ्ट के लिए अलग राइट के लिए अलग लेकिन यहां पे हम आपको यह सिंगल जोड के दिखाते हैं अब यहां पे हम पिक्चर को सिधा कर लेंगे इस वायर को आपस में चेंज कर देंगे यानि यह वर्टिकल का वायर है अब इसको जो है जहां पहले ग्रीन जुड़ा था वहां पे इस वायर को जोड देंगे अब देख लिए यह जो है अपस में चेंज कर देंगे अब देखिए टीवी को आन करते हैं और इसके बात देखिए यह जो है पिक्चर हमारा सीधा हो गया अब इसमें प्राब्लम क्या है यह उसकी वर्टिकल जो है बढ़ी हुई है यानि पिच्चर उपर और नीचे बढ़ा हुआ है अब इसे हम सर्विस मोड को आन करने के लिए यहाँ पे एक होल दिया गया है यहाँ पे आप जब इसे पुछ करिएगा तो यहाँ पे जो है आपको सर्विस स्विच ओपन मिलेगा तो एक बार पुछ करेंगे तो उस समय क्या होगा कि CRT के कलर और दूसरा पार पुछ करने पे यह आपसन मिलेगा जहाँ पे बी साइज लिखा हुआ है इसे हम जो है कम या जादा करके देखेंगे तो यहाँ पे आपको डिफरेंस मिलेगा यानि कम करते हैं तो देखिए पिक्चर नीचे की तरफ शिफ्ट होती है यानि सही कंडिशन में अपने आती है जितना आपको चाहिए उसे पे रोग देना है और उसके बाद जो है सर्विस स्विच को दो बार पुस करके वापिस आगाना है और इसमें जो अधर सेटिंग है यानि सर्विस मोड में जितने भी और अलग सेटिंग है जैसे मारा कलर के बारे में हुआ या बिफ्ट के बारे में चौडाई के बारे में हुआ इसकी वीडियो हम जो है अलग से बना देंगे जिसमें remote setting के बारे में बताएंगे यहां पर फिरहाल आप देख लिजी हीट सिंग है जो कि काफी गर्म होता है किसी-किसी में overheat भी होता है तो उसके लिए यहां पर लगा सकते हैं उसको कुछी इस तरीके से आप यहां पर लगा सकते हैं और यह लगाने से आपका टंप्रेचर एक नार्मल हो जाएगा जिससे प्रॉब्लम आने के कम चांस रहता है क्योंकि हीट सिंग जो लग के आती है वह बहुत ही हल्की होती इसलिए overheating भी होता ह तो इसके लिए यहां पर एक हिट सिंग यिश्वर आप कीसे लगा सकते हैं और उसे कैसे लगाना है आप यहां पे देखें तो इसके लिए यहां पर एक खोल करके यहाँ इस side में नीचे से support देके क्योंकि hitsing टूट जाएगी अगर नीचे से आप support नहीं देंगे यह अपने हिसाब से अपने दिमाग से आप इसे किसी भी तरीके से यहाँ इस तरीके से कर सकते हैं विशे हमने एक idea बताया है आप अपना idea भी लगा सकते हैं किसी तरीके से यहाँ पर लगाना ही है hitsing इससे क्या होगा आपका कोई problem नहीं आएगा और बहुत अच्छी तरीके से यह काम करेगा तो आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं नेक वीडियो में तो thank you दोस्तों और देखते रही है और अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो please like करें और जो लोग मेरे चैनल में नहीं हो तो please मेरे चैनल को subscribe कर ले मैं electronic से related वीडियो आपके लिए लाता रहता हूँ तो thank you दोस्तों और देखते रही है मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नहीं है तो दो अबसाद देखते तो अबसाद तो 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 श्माद भॉष जाल में मारिस्तानी उता अरो जोच वार के सामा